नमस्कार दोस्तों, मैं वरुण आपका स्वागत ई मेंटर्स और Mandal Maths दोनों चैनल पर करता हूं। This video is just for information related to SSC CGL post description and CPT material containing 100 exercises. CPT के वीडियोस मैंने सीजीएल 2016 और सीजीएल 2017 के लिए Mandal Maths चैनल पर बनाए थे और होप सीजीएल 2018 के वीडियोस भी बनाऊंगा maybe on E Mentor channel. और सीजीएल 2018 के वीडियोस बनाने से पहले मैंने एक सौ एक एक्सरसाइज का पीडीएफ बना रखा है, ठीक है। And this is the first time I have made CPT material containing exercises of typing, Excel and PowerPoint, और आप लोगों के साथ इसको मैं आज शेयर करूंगा, ठीक है। और ये है वो पीडीएफ, जो ये पीडीएफ है आप डाउनलोड कर सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक गिवन होगा, तो इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसमें एक सौ एक एक्सरसाइजेज है, जिसमें कि टाइपिंग के 58, एम एस एक्सेल के 20, एम एस पावर पॉइंट के 20 और एस एस सी सी जी एल में आए हुए तीन एक्चुअल एक्सरसाइजेज है, ठीक है। तो टोटल मिला के एक सौ एक एक्सरसाइजेज हो गए हैं। इसलिए इस पीडीएफ में आपको एक सौ एक्सरसाइज मिलेंगे। जिनको सिर्फ टाइपिंग करनी है वो भी इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें टाइपिंग के 58 एक्सरसाइजेज हैं। इस पीडीएफ में मोस्टली एक्सरसाइजेस CPT और डेस्ट में आने लायक एक्सरसाइज जैसे हैं, ठीक है। जैसे CPT DEST में जो भी मटेरियल आपको मिलेगा उसके जैसे ही बनाने की कोशिश की गई है। लेकिन कुछ एक्सरसाइजेस स्पेशली एक्सेल के ऐसे रखे हैं जिससे आपको जॉब के बाद भी थोड़ी हेल्प हो। जैसे कि एक्सेल में एक्सरसाइज नंबर है सिक्सटी फोर से सेवेंटी टू, ठीक है। वो मैंने ऐसा बनाया है कि आपको जॉब के टाइम थोड़ी सी हेल्प मिल सके। और ये मैंने आपके लिए एक मैसेज लिखा है, आप इसको पढ़ सकते हैं। सेकंड पेज पर ये मैसेज है, तो इसको पढ़ लीजिएगा। अब बात करते हैं एक्सरसाइज सिक्सटी फोर की। Exercise sixty four means page number sixty six होना चाहिए, ठीक है। तो एक्सरसाइज सिक्सटी फोर से लेके सेवेंटी टू तक जो ये आ, क्या बोलते हैं एक्सरसाइज मैंने आपको दे रखी है, उसमें मैंने आपको आंसर भी साथ में दे रखे हैं। क्यों? क्योंकि ये एक्चुअल CPT जैसा नहीं है, ठीक है। जिसका पिछला एक्सरसाइज देखिए, ये एक्चुअल CPT जैसा है, ओके। इसलिए इसमें आपको कैलकुलेट करने के लिए मैंने कोई वैल्यू बता नहीं रखी है, परंतु यहाँ मैंने यहाँ वैल्यू बता रखी है। और जो भी मैंने आपको शेडेड शेडेड एरियाज जो है जितने भी हैं, इसमें आपको वैल्यूज़ फॉर्मूले बेस्ड निकालने हैं। ध्यान रखिएगा, मैंने यहाँ लिखा use appropriate formula to find the value in the shaded colour cells. आप देख नहीं पा रहे होंगे, यहाँ लिखा use appropriate formula to find the value in shaded colour cells, तो मैंने यहाँ लिख रखा है। तो मैंने आपको वैल्यूज़ दे रखी है, जैसे कि मान लो आप छियालीस सौ ग्रेड पे, पे जा, पे जा रहे हैं तो आपकी ग्रॉस सैलरी कितनी होगी एक्स सिटी में, वो होगी सिक्सटी सेवन पाँच सौ इक्कीस। ये आपके सैलरी स्लिप में रिफ्लेक्ट करेगी। इसके अलावा एनपीएस के लिए गवर्नमेंट भी कुछ कंट्रीब्यूट करती है, वो चौदह percent of basic plus DA होता है। अगर इसको हम जोड़ देंगे इन दोनों को तो एक्चुअल ग्रॉस सैलरी बन जाएगी सेवेंटी फोर आठ सौ छिहत्तर। तो आपके हर महीने की एक्चुअल ग्रॉस सैलरी इतनी बनती है अगर आप छियालीस सौ ग्रेड पे पर हैं, ठीक है। ओके, तो आप समझ गए होंगे कि ये कुछ एक्सरसाइज है सिक्सटी फोर से लेके सेवेंटी टू तक मैंने आपके लिए बना रखे हैं, जिससे कि आपको बाद में हेल्प हो। और मीन्स नौ एक्सरसाइजेज एक्सेल के ऐसे हैं जिससे कि आपको जॉब के लिए हेल्प मिलेगी, और बाकी जो ग्यारह एक्सरसाइज एक्सेल के हैं वो CPT जैसे हैं, ठीक है। ओके, तो आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसका कि लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन होगा, ठीक है। बात हो गई अब पीडीएफ की। अब बात करेंगे SSC CGL Post Description के वीडियोस की जो हम बना रहे हैं, ठीक है। तो वीडियोस हम बना रहे हैं, आपको पता है सात वीडियोस आ चुके हैं मार्केट में। मार्केट बोलने की मेरी बात ऐसी ही है तो मार्केट है। आ, अब तक जॉब डिस्क्रिप्शन के सात वीडियोस आ चुके हैं। वीडियोस आने के पीछे का प्रोसेस क्या है सोच रहा हूँ आपको थोड़ा बता दूँ। अपने अपने ग्रुप मेंबर से इनपुट लेकर CGL Post related queries का एक प्रोफॉर्मा बनाया था, ठीक है। मीन्स सीजीएल के जो हमने प्रोफॉर्मा बनाया है क्वेश्चंस का, वो हमने ग्रुप मेंबर से लिया है। मेरा व्हाट्सएप का भी ग्रुप है, ठीक है, परंतु उसमें बहुत कम लोग हैं। और टेलीग्राम का ग्रुप भी है, मैं टेलीग्राम में ज़्यादा एक्टिव नहीं रहता, व्हाट्सएप में ज़्यादा एक्टिव नहीं रहता, मैं इसमें क्वेश्चन वगैरह सॉल्व नहीं करता अब, ठीक है, तो ज़्यादा सॉल्व नहीं करता। इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप ग्रुप में आ रहे हो कि मैं सॉल्व करूँगा, तो ऐसा नहीं है अब। तो मैंने क्वेरीज से, बच्चों के क्वेरीज से मैंने एक परफॉर्मा बनाया था, जिससे कि हम इनपुट्स ले सके उन परफॉर्मा बेसिस पर। किन से इनपुट ले सके? सेलेक्टेड कैंडिडेट से, ठीक है। तो उन क्वेरीज के आंसर्स के लिए हम सेलेक्टेड कैंडिडेट से हेल्प ले रहे हैं, और उनको मैं सही में बहुत ही तहे दिल से thank you कहना चाहूँगा। क्यों? क्योंकि अगर वो अपने इनपुट नहीं दे तो हम वीडियो कैसे बनाएं? हमें वीडियो बनाने के लिए वही काम करना पड़ेगा जो बाकी लोग करते हैं कि सारे साइट्स पे जितने भी मटेरियल है हर पोस्ट का डिस्क्रिप्शन के बारे में सब लगभग एक जैसा है, परंतु जब भी हमें इनपुट मिल रहा है शायद एक दो पॉइंट तो कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा हो रहा है जो हमें अलग सा मिल रहा है, है ना। आपने वीडियो देखेंगे तो आपको पता होगा। जैसे ईसीआई का इनपुट तो शायद ज़्यादा है भी नहीं वेबसाइट्स में, अगर आप देखो तो, तो ईसीआई का हमने वीडियो बना चुके हैं, आप उसको देख सकते हैं।
ठीक ना? तो आप बात को समझ रहे होंगे कि उस क्वेरीज के हेल्प से कुछ इनपुट्स एक्स्ट्रा मिल मिल जाते हैं जो कि वेबसाइट्स वगैरह में नहीं है। एक्चुअल में हम करेक्ट इनपुट चाहते हैं कि एक्चुअल में ऐसा होता है नहीं होता, तो ये चीज़ भी हमें कंफर्म हो जा रही है कि वेबसाइट्स में गिवन तो है कि ऐसा है, ऐसा है, वैसा है, परंतु वो सही में है या नहीं है एक बार हम कंफर्म भी कर ले रहे हैं, है ना। ओके, आप देख, अब आप यहाँ देखिए छः स्टेप, यहाँ पे एक step, first step, second step, third step, fourth step, six step, fourth, <laughs> क्या बोल दिया मैंने, first second third fourth fifth six, ठीक है। तो यहाँ पे हम छः स्टेप्स फॉलो कर रहे हैं वीडियो रिलीज करने के लिए। And this is our video making process. पहला पॉइंट क्या है, to search the selected candidate friend, ठीक है। तो कोई भी दोस्त है मेरा, चलो अगर दोस्त भी नहीं है तो मैं सर्च कर रहा हूँ कि इन बंदों को मैं जानते नहीं जानता, इन पोस्ट के बंदों को, तो उनको सर्च करना है। तो अभी भी कुछ ऐसे पोस्ट है जिनके जो जिनको हम जानते नहीं है कि इस पोस्ट पे हमारे जानने वाला कोई है या नहीं है, तो उसमें भी अभी हम काम कर रहे हैं। और जिनको हम जानते हैं, ठीक है, उनसे हम इनपुट ले रहे हैं। बात समझ रहे होगे आप, ठीक है। तो इनपुट लेने के लिए क्या करते हैं हम, कॉन्टैक्ट और रिमाइंड। तो contact them and ask them to fill the proforma related to queries. Since they are busy in their work also, we may need to remind them to fill the proforma, ठीक है। अब उन, अब उनसे इनपुट मिलता है तो inputs are received from them. फिर अगला पॉइंट है पीपीटी मेकिंग। हमें इनपुट मिल गए तो हम पीपीटी बनाते हैं, तो PPT making process starts and it is done. और जब पीपीटी बन जाती है then we share the PPT with selected candidate for approval, ठीक है, and pointing the error if any. और उसके बाद means after confirmation video is made and then released, और फिर आप लोग वीडियो देख पाते हैं यूट्यूब पर, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे थोड़ा ये प्रोसेस है हमारा। अब नोट है, एक आपके लिए नोट है, सबके लिए नोट है। तो selected candidates are the key and thanks for their help, क्योंकि अगर वो हेल्प नहीं करेंगे तो हमारे वीडियोस बनने में टाइम लगेगा, है ना। मीन्स वीडियो के बीच का ड्यूरेशन थोड़ा लंबा हो सकता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं छः स्टेप्स है। तो वीडियो रिलीज से पहले तक का मोस्टली काम मैं कर रहा हूँ, ठीक है। और वीडियोस पर वर्क हम तीन लोग कर रहे हैं। तीन कौन है? पुष्पेंद्र, सत्यवली और मैं। तो वीडियोस है, इसको हमने बांटा है दस दस वीडियो में। जैसे पुष्पेंद्र भाई बना रहे हैं जे ये इन दस पोस्ट के वीडियोस मैं बना रहा हूँ, दस पोस्ट के वीडियोस सत्यवली भाई बना रहे हैं इन दस वीडियो के वीडियोस, ठीक है। तो हमने ऐसे बांटा है। तो जो पुष्पेंद्र वीडियो बना रहा है वो C G related plus J S O plus C B C बना रहा है। मैं जो बना रहा हूँ वो है CPT और डेस्ट रिलेटेड। मैं जिन पोस्ट में CPT और डेस्ट होता है मैं उन उनके वीडियोस बना रहा हूँ। और सत्यवली भाई बना रहे हैं वो वीडियोस जो हम दोनों नहीं बना रहे हैं, ठीक ना। ओके, अब बात करते हैं टाइमलाइन की।
टाइमिंग बोले तो किस डेट पे कौन सी वीडियोस आ रही है। तो आप देख सकते हैं कि सात वीडियोस आ चुकी है है ना? तो 14 सितंबर तक सात वीडियोस आ चुकी है। और 23 सितंबर से हमारी कोशिश रही कि हर तीसरे दिन एक वीडियो लेके आए हैं SSC CGL post related. अभी हमारे पास inputs plus inputs plus PPT plus confirmation मिलाकर तीन तीन छः छः पाँच ग्यारह ग्यारह पोस्ट के मटेरियल्स है, इसलिए उम्मीद है कि ये टाइमलाइन फॉलो कर पाएंगे हम। ठीक है, ओके। अब वापस आते हैं CPT पर। CPT पर आते हैं वापस। मटेरियल शेयर हो चुका है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और जल्द ही इसी मटेरियल पर वीडियोस बनाने की कोशिश भी करूँगा। होप नवंबर तक हो जाएगा, क्योंकि तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। I am already tired in making this material, तो बस इतना ही कर पाऊँगा अभी इस वक्त। तो बाय दोस्तों and have a nice day.